Everyone and welcome back to my channel. आज के वीडियो में बहुत ही स्पेशल रेसिपी बताने वाली हूँ। ये रेसिपी है instant Bengali mishti doi की, जो घर पे आप इजीली बना सकते हैं। जी हाँ, जैसे बंगाल में जिस तरह का मिष्टी दोई अवेलेबल होता है मार्केट में, आ, वैसा ही है और बनाना बहुत ही आसान है। With in half an hour आप बना सकते हैं और इसे सेट करने के लिए लगते हैं कुछ घंटे। तो आइए अब देख लेते हैं इसको कैसे बनाते हैं और क्या क्या चाहिए हमें। तो सबसे पहले हम बनाएंगे कैरमल, जिसके लिए मैंने एक पैन में दो टेबलस्पून के करीब चीनी ले लिया है और इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा पानी और हम इसको हीट करके कैरमल बना लेंगे। जैसे ही आप देखेंगे कि इसका कलर लाइट ब्राउनिश या, या एम्बर कलर का आ गया है, हमें इसे बस तब तक हीट करना है और हमारा जो कैरमल है वो बन के रेडी हो जाएगा। और यही जो है कैरमल, ये कलर देता है मिष्टी दोई को। ये देखिए कैरमल बन के बिल्कुल तैयार है। अब इस कैरमल को हम ट्रांसफ़र कर लेंगे एक बोल में। गाइस, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो please like the videos and मेरे चैनल को भी प्लीज़ सब्सक्राइब करें। अब मैंने उसी बोल में डाल दिया है Condensed Milk और बहुत अच्छे से एक विस्क की मदद से मैं इसे चलाऊंगी। और ये देखिए आ, कलर इसका कितना ब्यूटीफुली चेंज हो गया है। अब मैं डाल रही हूँ इसमें आधा कप दूध और फिर मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। इसमें तीन इंग्रेडिएंट्स जो जाते हैं वो सब one is to one is to one के रेशियो में जाएंगे। इसके बाद मैं डाल रही हूँ टंगा हुआ दही। जी हाँ, आपको दही को टांग देना है और सारा पानी उसका निकाल देना है, फिर यूज़ करना है। अच्छे से मिलाएं और आपका मिक्सचर बनके रेडी हो जाएगा। इसे हमें थोड़ी देर के लिए बस स्टीम करना होता है। ये देखिए हमारा मिक्सचर अब बनके रेडी है स्टीम होने के लिए। यहाँ पे मैंने ले लिए हैं चार कांच की कटोरी और मैंने जितना बनाया है जो bhapa doi का मिक्सचर वो तीन में ही आएंगे, ये फोर में फिट नहीं आएंगे। अगर आपको ज़्यादा सर्विंग्स बनाने हैं तो आप इस रेसिपी को डबल कर सकते हैं या ट्रिपल कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने आधा आधा कप तीनों चीज़ें ली हैं। आप चाहें तो एक कप की मेजरमेंट ले या दो कप की मेजरमेंट ले, जितनी सर्विंग्स आपको बनाने हैं उस वैसे आप बना सकते हैं। यहाँ पे मैंने तीन सर्विंग्स ही बनाए हैं। अब ये रेडी है बिल्कुल स्टीम करने के लिए।
स्टीम करने से पहले ध्यान रखें कि आप इन्हें कवर कर लें Aluminium Foil से। मैंने कुछ स्ट्रिप्स काट के रखे थे और तीनों बोल्स को मैं उसे कवर कर रही हूँ। गाइज, मेरे सोशल मीडिया हैंडल्स के लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए रहते हैं हर वीडियो के नीचे, तो ज़रूर चेक करें और मुझे फॉलो करें। यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ले लिया है और मैंने एक स्टैंड लगा लिया है और मैं पानी डाल रही हूँ। आप हो सके तो गर्म पानी डालें या फिर पानी को गर्म कर ले और फिर बोल्स को रख स्टीम करने के लिए रखें। मैंने यहाँ पे गर्म पानी लिया है ऑलरेडी और पानी वहीं तक डालें ताकि ये स्टैंड के ऊपर ना आए। और ये देखिए, मैं ढक्कन लगा के कवर कर दे रही हूँ और इन्हें मैं स्टीम होने दूंगी लो हीट पे पंद्रह से बीस मिनट। पंद्रह से बीस मिनट बाद मैंने हटा लिया है इन्हें स्टीमर में से और ये देखिए कितनी अच्छी तरह से ये सेट हो गया है। अब दो से तीन घंटे इसे आप रेफ्रिजरेट करें। हाँ, ध्यान रखें पहले कूल कर ले पूरी तरह, फिर रेफ्रिजरेट करें। और ये है आपका फाइनल प्रोडक्ट, homemade mishti doi बहुत इजीली रेडी हो गया है और अच्छी तरह से ठंडा होके सेट हो गया है बिल्कुल। तो बहुत सारे फेस्टिवल्स आ रहे हैं, आप ज़रूर ट्राई करें इसे। और कोई भी डाउट्स हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में पूछें। गाइज, अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो प्लीज़ इन्हें एक थम्स अप दे, ये मुझे मोटिवेट करता है और अच्छे वीडियोस बनाने के लिए आप लोगों के लिए। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। Signing off for today, see you in my next video, bye.